मिडलीस में इरान की बढ़ती ताकत की काट कैसे निकाली जाए इसको लेकर अमेरिका और इसराइल काफी परिशान है क्योंकि एक तरफ जहां इरान गाजा में हमास को पैसो और हत्यारों की सप्लाई कर रहा है वहीं उत्री फ्रंट पर लेबनान के आतंकी संगठन हिजबुला को सपोर्ट करके वो इसराइल पर दो तरफा दबाव बनाये हुए है वहीं दूसरी तरफ लाल सागर में यमन का अतंकी संगठन हूती इरान के इशारों पर लगातार पश्चमी देशों के जहाजों पर ड्रोन और मिसाइल हम लेकर रहा है जिससे अमेरिका मिडिलीस्ट में बूरी तरहा से उल्जा हुआ है और इन हलातों के बीच इरान का लगातार अपनी ताकत को बढ़ाना अमेरिका और इसराइल के लिए बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है और अब इसी कड़ी में इरान की सेना को कुछ ऐसे ड्रोन्स मिल गए है जिनसे वो मिडिलीस्ट में और तबाही मचा सकता है दरसल इरानी रेवलुशनरी गार्ड कॉप्स की जमीनी सेना को मौडरन कामीकेज ड्रोन्स और युद्धक यानी कॉमबेट ड्रोन्स की डिलिवरी हुई है बड़ी बात ये है कि इन दोनों ही ड्रोन्स को इरानी सेना ने खुद बनाया है आपको बता दे कि 20 फरवरी 2024 को इरान की थल सेना को शहीद 131 और अबाबिल पांच युद्धक ड्रोन की सप्लाई हुई थी और इरान ने इसको लेकर एक कारेकरम भी आयुजित किया था जिसमें इरानी सेना के कई टॉप कमांडर्स ने हिस्सा लिया था इरान के ये उत्तम ड्रोन्स इरान की थल सेना की ताकत को तो बढ़ाएंगे ही साथ ही ये ड्रोन्स एंटी इरान आतंकी संगटनों के खत्रों से निपटने में भी एहम भूमिका निभाएंगे बड़ी बात ये है कि इरान ने जनवरी 2021 को पहली बार शहीद 131 ड्रोन को सार्वजनिक किया था और इसके बाद अन्य कारेकरमों में इस ड्रोन की ताकत का प्रदर्शन किया था इस दोरान इरान ने शहीद 131 ड्रोन के कई परिक्षन भी किये थे जिसमें उसने इसराइल के परमानु सैयंत्र डिमोना पर हमले का एक नमूना भी पेश किया था लेकिन इस ड्रोन की ताकत की बात की जाए तो ये अपने आप में काफी एहम है इरान के मताबिक शहीद 131 ड्रोन की लंबाई और चोड़ाई 2.2 मीटर है इसका वजन 135 किलोग्राम है और ये 900 किलोमीटर तक के दायरे में टार्गिट पर हमला कर सकता है वहीं अबाबिल 5 युद्धक ड्रोन को इरान ने 18 अप्रेल 2022 को पहली बार राश्य सेन दिवस पर पेश किया था इस ड्रोन को इरानी एरक्राफ्ट मैनुफेक्चरिंग इंडस्ट्रियल कमपनी H.E.S.A. ने बनाया है अबाबिल 5 ड्रोन का डिजाइन अबाबिल 3 और महाज़िट 6 ड्रोन के मॉडल्स को मिला कर बनाया गया है और अबाबिल 5 ड्रोन के पंक छोटे हैं जिसकी वज़ा से वो भारी विस्फो टक ले जा सकता है आपको बता दे कि ये पहली बार नहीं है जब इरान ने इस तरह के घातक ड्रोन्स की नुमाईश की हो बलकि इस से पहले उसके फतेह और कामी के इस ड्रोन्स की ताकत युक्रेन में पूरी दुनिया ने देखी है इरान के सैनने एक्सपर्ट्स और इंजीनियर खालिया वर्षों में कई प्रकार के घरेलु हत्यार और उपकरन बनाने में आत्म निर्भर हुए हैं यहां तक कि इरान पश्वी देशों के ड्रोन और मिसायलों की रिवर्स इंजीनियरिंग करने में भी माहिर है इरान के साथे विर सों जो प्रोन निर्भर के ड्रोन की रिवर्स तक केने शाम भी में हुए हैं आप tenemos आती उ aan ज, आती